नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारी आज की इस खास वीडियो में। दोस्तों, भारत जल्द ही इतिहास रचने वाला है। पहली बार असफल हुए चंद्रयान दो से सीख लेकर भारत ने बनाया है पहले से ज्यादा बेहतरीन स्पेसक्राफ्ट, जो चंद्रयान तीन मिशन के तहत चांद को अपनी मुट्ठी में कर लेगा। जी हाँ दोस्तों, चौदह जुलाई दो हज़ार तेईस के दिन दोपहर दो बजकर पैंतीस मिनट के वक्त चंद्रयान तीन चंद्रमा के लिए रवाना हो गया है। और इस बार का चंद्रयान मिशन पूरी दुनिया को ये दिखाने के लिए तैयार है कि भारत space रिसर्च के फील्ड में भी पूरी दुनिया से आगे है। आज हम आपको चंद्रयान तीन मिशन की लॉन्चिंग, चांद की सतह पर लैंडिंग, बजट, लॉन्च रूट और स्पेसक्राफ्ट में किए गए बदलावों से लेकर इसके मुख्य मिशन की पूरी जानकारी देंगे, ताकि आप भी इसरो खास मिशन का हिस्सा बन सके। तो दोस्तों, वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। तो दोस्तों, आज तक सिर्फ अमेरिका, रशिया और चाइना जैसे तीन देशों को ही चांद पर अपना स्पेसक्राफ्ट उतारने में सफलता मिली है और चंद्रयान तीन मिशन सफल होते ही भारत दुनिया का चौथा देश बन जाएगा जिसने चांद पर जीत हासिल की है। आज से करीब चार साल पहले बाईस मई दो हज़ार उन्नीस के दिन भारत ने चंद्रयान दो को चांद पर भेजने की कोशिश की थी, पर इस दौरान पी एम नरेंद्र मोदी भी इसरो के बेंगलुरु वाले हेड ऑफिस पहुंच गए थे और पूरा देश यही आस लगाए बैठा था कि चंद्रयान दो मिशन सफल हो जाएगा। दोस्तों, मिशन की शुरुआत में सब कुछ सही चल रहा था और सात सितंबर के दिन चंद्रयान दो चंद्रमा की सतह पर उतरने ही वाला था कि तभी चंद्रमा की सतह से सिर्फ दो किलोमीटर की ऊंचाई पर विक्रम लैंडर से हमारा संपर्क टूट गया और दोस्तों, हम चांद पर लैंडिंग करने में असफल हो गए थे। मिशन में मिली इस असफलता से इसरो के चीफ के सिवन काफी ज्यादा भावुक हो चुके थे। तभी दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उन्हें गले लगाकर सांत्वना दी थी, जिसके बाद प्रेस मीट में पी एम मोदी ने कहा था कि हम यहाँ रुकेंगे नहीं, बल्कि इससे सबक लेकर आगे बढ़ेंगे, क्योंकि विज्ञान यानी प्रयास और प्रयास और प्रयास। और दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की कही इस बात को आधार बनाकर इसरो ने फिर से चंद्रयान तीन को चांद पर भेजने के सपने बुनना शुरू कर दिया। लेकिन उस वक्त हुई भूल को सुधारने में इसरो को पूरे चार साल लग गए और अब उन्होंने पहले से ज्यादा एडवांस और पावरफुल स्पेसक्राफ्ट तैयार कर लिया है। दोस्तों, चंद्रयान दो की नाकामयाबी से निराश होने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, क्योंकि पृथ्वी के वातावरण से बाहर निकलकर अंतरिक्ष में जाना अपने आप में एक बहुत बड़ी चुनौती है। और जानकारी के लिए बता दें कि अमेरिका अपने सभी चांद मिशन में से कुल छब्बीस बार फेल हो चुका है, जबकि रशिया चौदह बार फेलियर का सामना कर चुका है।
लेकिन भारत ने अपनी पहली असफलता से इतनी बारीकी से सीख ली है कि इस बार चंद्रयान तीन का सफल होना तय माना जा रहा है। इस विषय पर बात करते हुए इसरो के मौजूदा चीफ एस सोमनाथ ने कहा है कि चंद्रयान दो मिशन में भले ही हम असफल हुए थे, लेकिन बड़ी बात यह है कि हम इससे सीख लेकर आगे बढ़ रहे हैं। आगे उन्होंने कहा कि असफलता मिलने का ये मतलब बिल्कुल नहीं है कि हम कोशिश करना ही बंद कर दें। चंद्रयान तीन मिशन से भी हमें बहुत कुछ सीखने को मिलेगा और इस बार हम इतिहास रच देंगे। तो दोस्तों, चौदह जुलाई के दिन दोपहर दो बजकर पैंतीस मिनट पर इसरो आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा सहित अपने सतीश धवन स्पेस सेंटर से अपने चंद्रयान तीन को लॉन्च कर दिया है। इसरो के मुताबिक चंद्रयान तीन को उसी रास्ते से चांद पर भेजा जाएगा जो चंद्रयान दो का था। साथ ही इसी चांद के दक्षिणी ध्रुव पर ही उतारा जाएगा जहां पर चंद्रयान दो को उतारा जाने वाला था। यानी हम ये कह सकते हैं कि चंद्रयान तीन अपने पिछले साथी चंद्रयान दो का बचा हुआ मिशन पूरा करेगा। हालांकि दोस्तों, चंद्रयान तीन में कई बदलाव किए गए हैं, जैसे कि इस बार स्पेसक्राफ्ट में कोई ऑर्बिटल नहीं है, बल्कि इस वक्त हम ये प्रोपेशनल मॉड्यूल का इस्तेमाल कर रहे हैं कि चंद्रयान तीन के लैंडर और रोवर को चांद के ऑर्बिट तक ले जाया जाए या इसे चंद्रयान दो के उस ऑर्बिटल से कनेक्ट किया जाए जो पिछले चार सालों से चांद के चक्कर काट रहा है। दोस्तों, इसरो के इस मून मिशन के मुख्य तीन लक्ष्य हैं, जिसमें पहला है चंद्रयान के लैंडर को चांद पर सॉफ्ट लैंडिंग करवाना, दूसरा है इसके रोवर को चांद की सतह पर चलाना और तीसरा चांद पर कुछ जरूरी साइंटिफिक रिसर्च करना। तो आइए एक एक करके इन तीनों के बारे में विस्तार से जानते हैं। सबसे पहले बात करें लैंडिंग की, तो किसी भी स्पेसक्राफ्ट की दो तरह से लैंडिंग होती है, हार्ड और सॉफ्ट, जिसमें से हार्ड लैंडिंग में कोई भी स्पेसक्राफ्ट अंतरिक्ष में मौजूद ग्रह और उपग्रह पर तेजी से लैंडिंग करता है। इससे सतह से टकराकर उसके क्रैश होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। हार्ड लैंडिंग के दौरान ज़्यादातर मामलों में स्पेसक्राफ्ट से हमारा संपर्क टूट जाता है या फिर वो एक जगह पड़े रहते हैं, और यही दिक्कत चंद्रयान दो के विक्रम लैंडर के साथ भी हुई थी। अब कोई भी space एजेंसी अपने स्पेसक्राफ्ट की हार्ड लैंडिंग नहीं करवाना चाहती, लेकिन कई बार तकनीकी दिक्कतों की वजह से ऐसी लैंडिंग हो जाती है और ज़्यादातर मामलों में मिशन फेल हो जाता है। दूसरी तरफ सॉफ्ट लैंडिंग में कोई भी स्पेसक्राफ्ट ग्रह और उपग्रह पर बिल्कुल धीरे धीरे उतरता है, जिससे उसके डैमेज होने के चांसेस कम हो जाते हैं। और चंद्रयान तीन के लैंडर विक्रम को भी इस बार सॉफ्ट लैंडिंग के लिए तैयार किया गया है, जिससे उसके पार्ट्स डैमेज नहीं होंगे और ये अपना मिशन पूरा करके फिर से उड़ान भरकर ऑर्बिटल से आकर जुड़ जाएगा। अब दोस्तों, दूसरा लक्ष्य यानी कि रोवर को चांद की सतह पर चलाने की बात करें तो इसके रोवर का नाम प्रज्ञान रखा गया है, जिसे लैंडिंग के बाद चांद की सतह पर उतार दिया जाएगा। इस रोवर में कई सारे नेविगेशन कैमरा, एनर्जी के लिए सोलर पैनल और कम्युनिकेशन के लिए एंटीना लगाए गए हैं। और दोस्तों, इसका वजन करीब सत्ताईस किलोग्राम है। ये चांद की सतह का डेटा कलेक्ट करके लैंडर को भेजेगा और लैंडर इस डेटा को ऑर्बिटर को भेज देगा, जहां से ये डेटा इसरो के ग्राउंड रिसर्च सेंटर पर पहुंचेगी। अब इस मिशन के तीसरे लक्ष्य यानी रिसर्च की बात करें तो चंद्रमा तीन का लैंडर chand के उस दक्षिणी ध्रुव पर लैंड करेगा जहां आज तक कोई स्पेसक्राफ्ट नहीं गया। यहां पर लैंडर और रोवर मिलकर chand के तापमान की जांच करेंगे, chand पर होने वाली भूकंपीय घटनाओं की जांच करेंगे। साथ ही दोस्तों ये chand के वातावरण में गैस और प्लाज्मा की जांच भी करेंगे। इसके अलावा कई सीक्रेट साइंटिफिक रिसर्चेस भी किए जाएंगे। कुल मिलाकर इस मिशन से इसरो chand की वो सभी जानकारी को इकट्ठा करेगा जो chand पर मानव बस्ती बसाने की कोशिश को एक और कदम आगे ले जाए। साथियों, चंद्रयान तीन का लैंडर chand पर एक लूनर दिन तक रहेगा, जो कि धरती पर चौदह दिनों के बराबर होता है। उसके बाद से उड़ान भरकर ऑर्बिटर के पास आ जाएगा। इस मिशन का बजट छह सौ पंद्रह करोड़ बताया जा रहा है। दोस्तों, पहली बात तो ये बजट आपको ज़्यादा लग सकता है, लेकिन बता दें कि ये बजट पिछले दिनों रिलीज हुई आदि पुरुष के सात सौ करोड़ के बजट से भी कम है और इतने कम बजट में chand पर जाकर इतने बड़े मिशन को अंजाम देना वाकई में काबिले तारीफ होगा। बता दें कि चंद्रयान तीन स्पेसक्राफ्ट का कुल वजन उनतालीस सौ किलोग्राम है, जिसमें से परसेप्शन मॉडल दो हज़ार एक सौ अड़तालीस किलोग्राम और लैंडर मॉड्यूल एक हज़ार सात सौ बावन किलोग्राम है। आइए दोस्तों, अब जानते हैं कि चंद्रयान तीन धरती से लेकर chand का सफर कैसे पूरा करेगा। तो दोस्तों, चंद्रयान तीन के स्पेसक्राफ्ट को रॉकेट से जोड़कर इसरो ने अपने एल वी एम तीन लॉन्च व्हीकल से जोड़ दिया है और ये मिशन एल वी एम तीन के इग्निशन से शुरू होगा। फिर दोस्तों ऊपर पहुंचने पर इसके अगल बगल लगे एस दो सौ रॉकेट अलग होंगे और आगे चलकर पीलोड को कवर करने वाले को भी खोलकर अलग कर दिया जाएगा। रॉकेट का दूसरा चरण भी अंतरिक्ष में आगे पहुंचकर मेन स्पेसक्राफ्ट से अलग हो जाएगा। उसके बाद तीसरे चरण में क्रायोजेनिक इंजन चालू कर दिया जाएगा, जो चंद्रयान तीन को chand तक लेकर जाएगा। फिर दोस्तों ये स्पेसक्राफ्ट धरती के कई चक्कर लगाते हुए पृथ्वी से दूर होता चला जाएगा और एक इलेक्ट्रिकल ऑर्बिट में chand को अप्रोच करेगा और कुछ देर के बाद पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण के दायरे से बाहर होकर चंद्रमा की परिक्रमा पथ पर प्रवेश कर लेगा। chand के ऑर्बिटर में पहुंचते ही लैंडर को कंप्लेशन मॉडल से अलग करके chand की सतह की ओर भेज दिया जाएगा और दोस्तों सतह के नज़दीक पहुंचते ही इसके थ्रस्टर ऑन कर दिए जाएंगे ताकि इसकी रफ्तार को कम किया जा सके और ये chand की सतह पर सॉफ्ट लैंडिंग कर सके। ये लैंडिंग तेईस या चौबीस अगस्त के दिन करवाई जाएगी। दोस्तों आप में से कई लोग होंगे जो चंद्रयान तीन को लाइव देख चुके होंगे। उनके लिए इसरो ने एक वेबसाइट जारी की थी और उस पर रजिस्ट्रेशन भी किया था, जहां जाकर आपने लाइव लॉन्च को देख लिया होगा। तो दोस्तों अगर आप भी हमारी तरह यही चाहते हैं कि चंद्रयान तीन मिशन में भारत को अपार सफलता प्राप्त हो, तो कमेंट बॉक्स में इसरो को अपनी दुआएं जरूर देना। साथ ही वीडियो अगर आपको पसंद आई तो इस वीडियो को दोस्तों लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं और एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।